हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रणीता pranita di rasoi चैनल में आपका स्वागत करते हैं। मैंने ragi के आटे से पीठे बनाए जो खाने में काफ़ी टेस्टी लगे और ये हेल्दी भी है। इसे बनाने के लिए मैंने अलग अलग स्टफिंग की थी। सबसे पहले मैंने पॉपी सीड, जिसे खसखस कहते हैं, पोस्ता दाना भी इसे कहा जाता है, इसको लेकर पानी करीब 100 ग्राम के करीब मैं इसे लेकर गर्म पानी में, थोड़ी सी गुनगुने पानी में डालकर एक घंटे के लिए फूलने के लिए रख दिया था। फूलने के बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। इसमें पीसने के, इसमें मसाले के रूप में मैंने लहसुन की कुछ कली और दो हरी मिर्च डाली और नमक स्वाद अनुसार डालकर इसे पीस लेंगे। इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे। ये देखिए, ये थिक पेस्ट के रूप में तैयार हो गया है। अब इसे बाउल में निकाल लेंगे। इस तरह से पीठे बनाएंगे तो काफ़ी टेस्टी बनेंगे अलग अलग इंग्रेडिएंट्स के साथ। अब इसे अलग कर कर रख लेंगे। दूसरे इंग्रेडिएंट्स के रूप में मैंने दाल, मसूर वाली दाल को पहले पानी में फुलो फुलाकर रख दिया था। उसके बाद उसे ग्राइंडर की मदद से पीस लिया। फिर इसमें मसाले ऐड किए, हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला और खड़ी जीरा डाल दिया था मैंने। और इसमें धनिया पत्ती, फ्रेश धनिया पत्ती और नमक स्वाद अनुसार डालकर अलग रख देंगे। और तीसरे इंग्रेडिएंट्स के रूप में मैंने नारियल को नारियल को पीस लिया था। नारियल को पीसने के बाद इसमें मिठास के लिए गुड़ डाला। गुड़ से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आ जाता है। आप चाहे तो इसमें चीनी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे गुड़ डाला। जनरली स्टफिंग के लिए गुड़ ही डालते हैं। गुड़ डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे। मिलाकर रख लिए। उसके बाद अब आटे, ragi का आटा लिया मैंने। ragi के आटे को छन्नी की मदद से चाल लेंगे। छानने के बाद इसमें गर्म पानी, उबलता हुआ गर्म पानी डालकर इसे थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रख देंगे। चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे इसको। मिलाने के बाद इसे कवर करके थोड़ी देर रख देंगे। हाथ से इस समय नहीं मिलाएंगे काफ़ी, क्योंकि ये काफ़ी गर्म है और गूँथने में नहीं बनेगा। अब इसे थोड़ी देर बाद निकाल कर ये देखिए, यहाँ थोड़ी ये गीली हो गई है, तो यहाँ पे आटा, मैं यहाँ पे गेहूं के आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। चाहे तो आप यहाँ पे चावल के आटे भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मिलाकर अच्छे से एक डो तैयार कर लेंगे।
अभी थोड़ी गीली और है तो इसमें थोड़ी सी और आटे का इस्तेमाल करेंगे। मिलाकर इसे अच्छे से गूँथ लिया मैंने। अब इसे थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रख देंगे। थोड़ी देर बाद अब पीठे बनाने के लिए आटा तैयार है। सारे मसाले को एक साथ रख लेंगे और डो को आटे की, सूखे आटे की मदद से छोटे छोटे लोई बनाकर उसे आटे लगाकर उसे गोल गोल बनाकर उसमें स्टफ़ कर लेंगे। कटोरी के शेप में देकर उसमें स्टफ़ कर लेंगे। मसाले उतने ही डालेंगे जितने में वो अच्छे से कवर हो जाए। इसी तरह से एक एक कर सभी मसाले को स्टफ़ कर कर अलग अलग शेप में रख लेंगे। ragi का आटा काफ़ी हेल्दी होता है और ये मिलेट है। मिलेट तो खाने में ज़रूरी शामिल करना चाहिए और ठंड के मौसम में तो इसे ज़रूरी खाना चाहिए। इस तरह से इसे स्टफ़ कर लेंगे एक एक कर सभी को। चारों तरफ़ से प्रेस करते हुए ताकि कहीं से खुले ना। अभी मैं दूसरे एक एक कर दूसरे इंग्रेडिएंट मसाले का भी स्टफ़ कर दूँगी। ये मसूर के दाल हैं। पीठे में आप चाहे तो और भी दाल ऐड कर सकते हैं, चने का दाल भी भर भर सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ पे मसूर के दाल का इस्तेमाल किया था। खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। आप चाहे तो इसे अलग अलग शेप में भी बना सकते हैं। और ये बिना तेल का, बिना तेल के बने हुए हैं, स्टीम किए हुए तो काफ़ी हेल्दी भी हैं। जो लोग तेल मसाला कम खाते हैं, इस तरह की रेसिपी काफ़ी अच्छी मानी जाती है उन लोगों के लिए भी, जो लोग कम तेल मसाला खाते हैं या फिर जो लोग हेल्थ कॉन्शियस होते हैं, उन लोग के लिए भी ये काफ़ी अच्छी रेसिपी है। इसी तरह से एक एक कर मैं सारे को भर लूँगी। भरने के बाद इसे स्टीम करेंगे।
काफ़ी जल्दी बनने वाली रेसिपी है और आसानी से बन भी जाती है। मैंने यहाँ पे इसे इस तरह से शेप दे दिया है। अब नारियल जो गुड़ के साथ मिलाकर मैंने रखी थी, उस, उसे स्टफ़ कर कर रख लेंगे। ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और हाँ बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कैसे लगे। ठंड के मौसम में तो अच्छे लगते हैं। चारों तरफ़ से हल्के हाथों से प्रेस करते हुए उसे कवर कर देंगे। मैंने इसे मीठे से बने ये को गोल शेप में दिया। इसी तरह से एक एक कर स्टफ़ कर लेंगे। ठंड के मौसम में तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। ये देखिए अब बनकर तैयार हो गया है। अब इसे स्टीम करेंगे। गैस पर मैंने स्टीमर रख दिया है। मैंने इसे कढ़ाई में बनाया, हालाँकि स्टीमर में भी इसे बनाया सकता है, लेकिन मैंने इसे कढ़ाई में बनाया है। कढ़ाई में पानी डालकर नीचे उबलने के लिए रख दी। उसके ऊपर ये छलनी रखकर उस पर एक एक कर रख देंगे pitha को। इसे लिड कवर कर कर रख देंगे, लिड लगा देंगे इसे और करीब 20 से 25 मिनट तक इसे धीमी आंच पर उबलने के लिए रख देंगे, स्टीम होने के लिए। जब ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी तब इसे निकाल लेंगे। इसे चेक कर लेंगे, हाथ से ऊपर के लेयर करे हैं, इसका मतलब है ये पक गए हैं। इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। इसी तरह से बाकी बचे हुए पीठे को भी तैयार कर लेंगे। इसे भी लीड लगा कर रख देंगे। अभी भी तैयार हो जाएँगे थोड़ी देर बाद।
ये देखिए, कलर इसके डार्क आते हैं क्योंकि ये ragi के बने हुए हैं, इसलिए इसके कलर इस तरह के आते हैं, लेकिन खाने में टेस्टी भी लगते हैं। अब इसकी प्लेटिंग करेंगे। इसे आप चाहे तो रसे वाली सब्जी के साथ भी खा सकते हैं और चटनी के साथ या सॉस के साथ भी खा सकते हैं। गर्मा गर्म पीठे तैयार हैं सर्व करने के लिए। अब इसे मैं काट कर देख लेती हूँ कि अंदर पके हैं या नहीं। ये देखिए, अंदर तक ये पक गए हैं। इसके कलर भी बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। हाँ, ये काफ़ी पका हुआ है। इसे अलग रख लेते हैं और मैं पोस्ते दाने जो खसखस के मैंने जो बनाए थे उसे भी काट कर देख लेंगे। ये देखिए, ये भी तैयार है। कलर भी बहुत ही सुंदर आया है। और ये नारियल के मीठे पीठे हैं। ये देखिए, अब खाने के लिए तैयार है। आप भी इसे इस ठंड में ज़रूर बनाकर खाइएगा। काफ़ी हेल्दी पीठे हैं। ठंड के मौसम में तो इस तरह से बना हुआ खाना काफ़ी टेस्टी लगता है। यदि आप ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हाँ, कमेंट बॉक्स में भी बताएँ कि ये कैसे लगे। यदि रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। Thank you.